India bull housing finance के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। झुनझुनवाला जी का इसमें स्टैक है तो झुनझुनवाला जी को पसंद है तो क्या भाई मुझे पसंद है? मुझे तो भाई नहीं पसंद है। हो सकता है झुनझुनवाला जी की जो पसंद हो मुझे पसंद ना हो। झुनझुनवाला जी का टाइटन में स्टैक है, टाइटन मुझे पसंद है। झुनझुनवाला जी का वीआईपी इंडस्ट्री में स्टेक है, वो मुझे पसंद है। वो दोनों डेट फ्री कंपनी है। और हो सकता है झुनझुनवाला ने इसमें स्टैक बढ़ाया है तो भाई ये भी कुछ अच्छा करे, या झुनझुनवाला जी ऐसा नहीं है कि उन्होंने ख़रीदा है उन्होंने तो भाई ऐसा नहीं कि मैं मैं भी उसे उसी को ब्लाइंडली फॉलो करूँ, तो ऐसा तो मैं कभी नहीं करता। तो आ, मुझे अगर हाउसिंग फाइनेंस में पूछोगे क्या पसंद है, आप पूछोगे नहीं, चलो ठीक है मैं बता देता हूँ। मुझे एच डी एफ सी पसंद है। और जब ये जब ये भाग रहा था तीन सौ रुपये के आसपास, तब भाई एच डी एफ सी बिल्कुल डाउन पड़ा हुआ था चौबीस सौ रुपये के आसपास। जब भी मैंने कहा था आ, मैं एच डी एफ सी को लेना पसंद करूँगा, सेक्टर का लीडर है और बिल्कुल डिस्काउंट लेवल पर मिल रहा है, और ये भाई फिफ्टी टू वीक हाई के आसपास मिल रहा है, ना कोई डिस्काउंट है, तब क्यों भाई इसके पीछे जाना, अभी कभी भी गिरावट आ सकती है इसमें। तो भाई हमने उसे ख़रीदा, अच्छा सेक्टर का लीडर है, अच्छा उसमें प्रॉफिट हो रहा है, सत्ताईस सौ से ऊपर चल रहा है, तो वहाँ पासली प्रॉफिट बुक कर सकते हैं जिसने भी उस समय भागा लिया हो। और मैं तो कहता हूँ इस सेक्टर के लीडर के साथ रहोगे तो कभी भी भाई ये टेंशन नहीं रहती है कि हाँ भाई क्या हो जाए क्या नहीं हो जाए। इंडिया बुल्स भाई क्या पता आने वाले टाइम में अच्छा कर सकता है, तो भाई अच्छा प्राइस इसका अप्रिसिएशन हो जाएगा, अच्छा बढ़ सकता है। आठ सौ रुपये के आसपास हुआ करता था अगर तीन चार साल पहले की बात करोगे, और तब से डाउन ट्रेंड में ही चल रहा है। और अभी रिसेंटली ये काफ़ी भागा था आप देखोगे तो, लेकिन अगेन वही है, आ, मतलब कोई भी भाई इसमें गिरावट आ जाती है, ये स्टॉक वोलाटाइल ज़्यादा रहता है भाई। तो भाई आप रिस्क ले सकते हैं, रिस्क कैपेसिटी है तो आप सीएमपी के आसपास या दो सौ बीस रुपये, दो सौ पंद्रह रुपये के आसपास एक डिप लगा सकते हैं जब आपको पसंद हो। मैं नहीं करने जा रहा, ना मुझे ये पसंद है, मैं लीडर के साथ रहता हूँ। उसके बाद आएगा इसका नेक्स्ट सपोर्ट एक सौ सत्तर रुपये के आसपास। अगर किसी बस सिनेरियो में जाता है तो वहाँ पे और ऐड कर लेना क्वांटिटी। ऐसा नहीं कि भाई नीचे और चला गया तो भाई मैं फिर एकदम से डर लगने लगा, फियर लगने लगा और भाई मैं लॉस बुक कर लूँगा। वहाँ से नहीं तो यहाँ से अगर ऊपर आ जाए तो भाई आपका तीन सौ का टारगेट हो तो तीन सौ के टारगेट पे प्रॉफिट बुक कर लेना। और अगर टारगेट मतलब ऐसा रख रहे हो कि भाई मैं लॉन्ग टर्म के लिए क्या पता ये आने वाला टाइम बहुत अच्छा करे, झुनझुनवाला जी का भी है स्टेक, तो भाई लॉन्ग टर्म के लिए रख लेना, वो आपकी मर्जी है। आप भाई इसके थोड़े फंडामेंटल देख लेना थोड़ा सा और भाई डीपली इसमें एनालिसिस कर लेना। मेरा जो व्यू है, शायद मैं बायस हूँ कुछ भाई, स्टॉक टू स्टॉक में बायस थोड़ा हो जाता हूँ, मुझे जो अच्छा लगता है तो मैं उस पर थोड़ा सा गुड बता देता हूँ, तो इस तरीके से भी है। बाय सिग्नल बन गया है यहाँ पे। बाकी देखो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ सकते हैं, व्यू अपना बना सकते हैं, सुननी सबकी है, करनी अपनी है। चैनल पर नया तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो दोस्तों के साथ शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।